करा दीजिएगा। रेडी। नमस्कार, मैं हूं वरुण बाबुल और आप देख रहे हैं Gs news. ये नौगछिया का महाराज जी चौक है, जो विगत कल यहाँ की स्थिति जो सबों के सामने थी कि पुलिस द्वारा जो यहाँ फ्लैग मार्च किया गया था, उसके बाद से पूरी स्थिति पूरी तरह से बाजार सुनसान था। लेकिन अभी की स्थिति देखिए कि चारों तरफ हमारे कैमरा में समर्थ हैं जो आपको दिखा रहे हैं कि पूरी तरह से बाजार गुलजार है, लोग आ जा रहे हैं, सामान की खरीदारी कर रहे हैं। हालांकि अभी पर वर्तमान में जैसे ही हमारी कैमरे की शूटिंग शुरू हुई है तो एक पुलिस की गाड़ी ये पहुंची है, लेकिन नौगछिया की स्थिति जो है वो बहुत ही ज़्यादा बेहद शर्मनाक होती जा रही है। नियम कानून एक तरफ आते जा रहे हैं और दूसरे तरफ उसका धड़ल्ले से नियमों का एक तरह से कहिए उल्लंघन किया जाता है। ना तो मास्क जैसी नियमों का है, ना सोशल डिस्टेंसिंग है और ना ही किसी वाहनों की संख्या की रफ्तार में है। यानी वाहनों की भी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। ये सबसे ज्यादा व्यस्त चौराहा महाराज जी चौक है, आप देख सकते हैं कम से कम दो सौ से अधिक लोग यूं ही चौराहे पर खड़े हैं। ना तो किसी को प्रशासनिक बिना मास्क का। एक मिनट को कहां जा रहे बाबू बाबू एक मिनट। अभी हमने आपको पार्ट वन में दिखाया कि लगभग लोग बिना मास्क के सड़क पर निकले हुए हैं, किसी में किसी प्रकार की कोई डर नहीं है। और भी हमारे साथ हैं, एक मिनट सर, सर लोग लाइव से आपको देख रहे हैं। नौगछिया की ऐसी स्थिति कल नहीं थी जो आज है, ऐसी क्यों है सर?
यहाँ तो कोई आदमी कोई किसी तरह का बात मानता ही नहीं है, किसी को भी सोशल डिस्टेंसिंग का कोई भी समझ में नहीं आता है कि क्या होने वाला है।
ऐसा भी कहा जा रहा है कि प्रशासन नौगछिया में आके फ्लॉप कर जाती है।
हाँ, यहाँ कोई भी नहीं, सभी दुकान खुल रहा है, कोई यहाँ पर रोकने टोकने वाला कोई नहीं है।
कल विगत कल जो था वो सात बजे से पहले पूरी तरह बाजार सुनसान हो चुकी थी, आज पूरी तरह गुलजार है ये कैम और लगभग दो सौ से तीन सौ लोग यहाँ सिर्फ जमे हैं।
हाँ, यहाँ प्रशासन की ढिलाई है यहाँ पर, और प्रशासन अगर ध्यान दे तो कोई भीड़ नहीं होगा।
आप यहाँ के जिला प्रशासन, नौगछिया पुलिस जिला प्रशासन, भागलपुर जिला प्रशासन से कोई मांग करते हैं?
मांग यही करते हैं कि लॉकडाउन का कड़ाई से पालन कराया जाए, जिससे कि यहाँ के आदमी सबको भी थोड़ा कोई तरह का दिक्कत नहीं हो।
लगभग लोग बिना मास्क के घूम रहे हैं सर, इनमें कोई आप?
मास्क लगा के चलना चाहिए, कानून का पालन करना चाहिए।
धन्यवाद। और और भी बहुत सारे लोग हैं यहाँ, तो पूरी तरह से भीड़ लगा हुआ है। मैं बताते चलूं कि यही चौक है, यही वो बाजार का जगह है जहां विगत चौबीस घंटे पहले पूरा सुनसान था, लेकिन अभी पूरी तरह से गुलजार है। हजारों की संख्या में लोग हैं, बाजार की लगभग दुकानें भी खुली हुई है। हालांकि इस वीडियो के बारे में जितने लोग इससे जुड़ते जा रहे हैं और भी लोग जो यहाँ के होंगे, स्थानीय लोग हैं, उन्हें यह जानकारी मिल रही है कि नौगछिया के का स्थिति सुधर चुका है, लेकिन वर्तमान में यहाँ कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। कल जो चीज देखने को था वो आज कुछ नहीं है। आप देख सकते हैं भाई क्यों खड़े हैं यहाँ, आप जा सकते हैं, कोई फिल्म नहीं चल रही है। लगातार लाइव में मैं आपको दिखा रहा हूं क्योंकि कोई अनकट एक अन कोई एडिट नहीं किया जा सकता है। आप हमारे साथ देख सकते हैं कि कोई परिवर्तन नहीं है नौगछिया में। हजारों की संख्या में पॉजिटिव देने वाला नौगछिया शहर में किस तरह से नियम कानून को लोग तख्ते पर रख देते हैं। आप अगर हमारे कैमरे में पार्ट वन में देखेंगे तो आपको बहुत सी नजर में आएगा। भाई साहब कृपया चले जाएं, आप लोगों से भी मेरा सादर अनुरोध है, लाइव में लोग आपको देख रहे हैं। आइए हमारे साथ कुछ लोग और जुड़े हुए हैं, हमारे कुछ पत्रकार भी जुड़े हुए हैं जो दिन रात यहाँ की स्थिति को देखते हैं। आइए उनसे हम इस पर डिस्कस करते हैं। बिहान भाई हमारे साथ हैं बिहार ब्रेकिंग न्यूज के बिहान सिंह राजपूत। जैसी स्थिति कल थी वो स्थिति आज नहीं है और लगातार लोग बाजारों में घूम रहे हैं, दुकानें खुली हुई है।
देखिए, सबसे पहले लोगों को खुद ही जागरूक होना होगा। हमारे तमाम दर्शक देख रहे हैं Gs news के माध्यम से। मैं सबों से कहना चाहता हूं, नौगछिया अनुमंडल क्षेत्र में संख्या जो लगातार पॉजिटिव की संख्या है बढ़ रहे हैं, लेकिन आप देखेंगे कि काफी कम लोग आपको मास्क पहने नजर आएंगे।
नहीं नहीं, ये प्रशासन कल यही समय था कि सात बजे का समय था, पूरी तरह से सुनसान था, लेकिन आज पूरा गुलजार है।
लोगों को समझदारी की कमी है, लोगों को जागरूक होना होगा और लोग समझते ही नहीं है। लोगों को जो समझदारी होनी चाहिए, खुद ही जागरूक होना होगा, तभी हो सकता है। हर चीज के लिए प्रशासन जागरूक कर रही है। हमारे नौगछिया अनुमंडल क्षेत्र में लगभग साठ से सत्तर की संख्या में जो पुलिसकर्मी हैं वो संक्रमित हुए हैं, हालांकि ठीक भी हो चुके हैं, लेकिन लोग जो है वो पूरी तरह से बेवकूफी वाला काम कर रहे हैं। मास्क लगा के बाजार में आपको घूमते नजर नहीं आएंगे। ऐसे में लोगों को समझना होगा। आप इस भीड़ को देख पा रहे हैं, इनको जमा होने की जरूरत है ही नहीं, ये तो बस जमा हो रहे हैं और नियम को ताक पर लेके चल रहे हैं। हालांकि बिहार सरकार अब जो है नियम को रख रही है और आप खुद ही दिखा रहे हैं।
नहीं, कहीं ऐसा लग रहा है कि यह जब ये अभी जो ये नियम वापस जो आया बिहार में, इसका कहीं ना कहीं नौगछिया में यह फ्लॉप होते जा रहा है। नौगछिया प्रशासन की एक सबसे बड़ी ढील है, लापरवाही है जो लोग इतने घूम रहे हैं।
लापरवाही तो हालांकि आप देख ही सकते हैं। और आ, कल कुछ ऐसा दिखा था, कालीन जो अभियान चला था उससे लोग जो है शटर सात बजे तक में बंद कर दिए थे। छह बजे मैंने देखा था दस मिनट के अंदर नौगछिया बाजार पूरी तरीके से खाली हो गया। लेकिन आज आज आपको दुकानदार खुले नजर आएंगे। आप गली में देखेंगे मतलब दु, दुकान खुले हैं, सारी की दुकानें अब तक खुली हुई है।
देखिए, मैंने पत्रकार को इसलिए आपके कैमरे के सामने लाया क्योंकि ये दिन भर घूमते हैं, हम लोग आपको स्थिति दिखाते हैं। अभी ही लाइव, ये चूंकि लाइव वीडियो चल रहा है, अनकट अन, अनएडिटेड वीडियो है, आप किसी को भी देख सकते हैं। अभी हाल ही में पार्ट वन में जो वीडियो बनाई गई है उस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह लोग जा रहे हैं, आ रहे हैं। ना तो किसी में प्रशासन का कोई डर है, ना ही किसी को कोरोना का भय है। कोरोना की तो इज्जत बिल्कुल धूमिल हो चुकी है, ना तो कोरोना का डर है, ना ही प्रशासन का डर है। और यहाँ के लोगों को लगता है कि प्रशासन की लाठी ही कुछ कर सकती है। तो हमारे आज के वीडियो से मैं आम लोगों को भी यह स्थिति दिखा रहा हूं कि यहाँ की स्थिति क्या है, क्या प्रशासन के लाठी के बाद ही क्या।
देखिए आपके सामने में आपको दिखेंगे कुछ लोग, देखिए यहाँ पे घूमने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये घूम रहे हैं।
मैं निवेदन करूंगा कि एक बार जो हमारे कैमरा मैन है वो कैमरा को भी दिखा रहे हैं। काफी लोग घूम रहे हैं। सर, आप लोग क्यों घूम रहे हैं बाजार में अभी?
करके अपना घर जा रहे हैं।
तो सर आपको पता है कि छह बजे के बाद सब कुछ बाजार की दुकानें बंद हो जानी चाहिए।
तो बाजार बंद हो गई, हम लोग निकल रहे हैं अब।
इनका कहना है कि दुकानें बंद हो चुकी है। हालांकि लगातार प्रशासन के लोगों की एंट्री होनी शुरू होगी तो कुछ प्रभाव पड़ेगा। प्रेजेंट की वर्तमान की स्थिति क्या है, गाड़ियों की संख्या में लगातार इजाफा है और आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से वही भीड़ वही गुलजार है। तो कैमरामैन समर्थ के साथ मैं वरुण बाबू, लेकिन आप लाइव वीडियो को छोड़कर मत जाइएगा क्योंकि हम आपको यहाँ की स्थिति को दिखाएंगे। घुमा दीजिए।
देखिए जिस तरीके से कोरोना बढ़ा है, ऐसे में लोगों को सावधान होगा। Gs news की जो टीम है लगातार Naugachia क्षेत्र में काम कर रही है, तमाम जो यहाँ के रिपोर्टर हैं वो भी काम कर रहे हैं, लेकिन लोग जो है उनके जो एहतियात के लिए बताए गए हैं वो नहीं बरतने हैं, जो सबसे बेहद जरूरी है। आपको काका नजर आएंगे, मैं दिखाना चाहूंगा। देखिए उनको अभी जो है घर जाने की जरूरत है, लेकिन वो आनंद ले रहे हैं। आइए उनसे ही पूछ लेते हैं। काका कहाँ घूम रहे हैं आप? कहाँ घूम रहे हैं आप? ना मास्क लगाया है आपने, ना ही गमछा लगाया, क्यों? कोरोना से डर नहीं लगता है? लगाना चाहिए या नहीं? लगाइए उसको।
गमछी लगाइए। मा, मा, मास्क लगाइए। मास्क नहीं है तो यार गमछी भी लगा के रहेगा मार्केट। ये लापरवाही करता है।
ऐसा नहीं लग रहा है बिहार की पुलिस के डंडे का कोई असर नहीं हो रहा है यहाँ पे।
देखिए लोग जो है जागरूक नहीं हो रहे हैं। स्थानीय प्रशासन हालांकि अपने हद तक काम कर रही है, ऐसे में लोगों को खास तौर से जागरूक होने की जरूरत है। और जैसा कि आप बता रहे हैं, और
ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए।
मास्क बिल्कुल भी नहीं है। मास्क क्यों नहीं लगाया इनको? कहाँ मास्क है? ये तो नीचे करके रखे हैं आप। तो बाजार की जो स्थिति है वो आप देख पा रहे हैं, और लोग जो है आपको जागरूक नजर नहीं आएंगे क्योंकि उन्हें कोरोना से बिल्कुल भी डर नहीं लगता है। प्रशासन को भी चाहिए कि सख्त जो कदम है, जो दिशा निर्देश दिए गए हैं, उसका पालन करवाना बेहद जरूरी हो गया है। मैं दिखाऊंगा आगे भी, देखिए किस तरीके से आप आगे की गली में देखेंगे कि लोग जो है बिना मास्क के नजर आएंगे। हालांकि अब जो है Gs news की खबर का असर दिख रहा है आपको दूर दूर तक। अब जो दुकानें जो खुली हुई थी अब वो बंद नजर आ रही है, क्योंकि उन्हें डर है, अब कोरोना का उन्हें डर सता रहा है। कहाँ आए थे आप? कहाँ घूमने आए थे? बाजार एलो रहिए? मास्क कहाँ गेलै? मास्क नहीं पहनले छियै। बच्चों कोरोना हो इससे अपनों को नहीं होता है।
चलिए चलिए, सावधानी बरतिए,
बाजार के लिए बंद कराने के लिए आईबी नहीं करता है, कौन बाजार बंद करेगा?
है देखिए,
आगे आइए।
बोलिए, पुलिस को बाजार बंद कराने का दूर बुद्धि नहीं है, इसलिए कि एक ही साथ जाता है, इसलिए कि चार चार इस, इस गली में जाएगा, चार उस गली में जाएगा, चार उस गली में जाएगा, ये तो है नहीं, खाली बंद करो बंद करो, मा, मारे तब ना।
पुलिस अगर पुलिस अगर नहीं आती है तो क्या आप लोग मास्क नहीं पहनेंगे?
मास्क पहने हैं लेकिन दुकानदार नहीं मानता है, दुकानदार जब तक नहीं मारेगा लाठी लेके ना, दुकानदार नहीं मानेगा।
अच्छा ये बताइए, सारा काम जो है प्रशासन का है, लोगों को भी समझना होगा।
नहीं, लोग यहाँ नहीं समझेगा, लोग यहाँ Naugachia का मूर्ख है, Naugachia का लोग मूर्ख है।
अच्छा,
अपने मोहम्मद नाजिर बैठा मक्खा तक,
क्या नाम हुआ आपका, कहाँ घर हुआ? मखा तक से इनका कहना है प्रशासन काम नहीं कर रही है। हालांकि आज जो है बाजार में भीड़ देखने को मिल रही है। चलिए आपको महाराज जी होटल का सीन दिखाते हैं, क्या है वहां की स्थिति। हमारे साथ समर झा जी हैं। समर जी बताइए, किस तरीके से कोरोना
जी
प्रशासन का पूरा गलती है।
बढ़ रहा है?
यह देखिए, लगातार तो संख्या बढ़ते जा रहा है, लेकिन आम पब्लिक यहाँ का जो है पूरी तरह से लग रहा है कि मूर्खता दिखा रहे हैं, नहीं लग रहा है आपको?
देखिए, आम लोगों को सबसे अधिक जागरूक होना होगा। यदि मास्क का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो उनके लिए, उनके परिवार के लिए, समाज के लिए कहीं ना कहीं ये परेशानी की बात है, क्योंकि ये कोरोना जो है ये आम बीमारी सा नहीं है। विश्व के लगभग देश जो है अभी प्रभावित है और भारत भी इसमें सबसे अधिक तीसरे चौथे रंग पे हमेशा चल रहा है। तो ऐसे में लोगों को ज़्यादा सावधानी बरतने की जरूरत है और लोगों को चाहिए कि मास्क का इस्तेमाल करें।
अभी तक देखिए है कोई प्रशासन, कोई प्रशासन है अभी तक?
Naugachia में जब तक प्रशासन खुद आके दुकान से आग्रह नहीं करते कि दुकान बंद करिए, तब तक दुकानदार की क्या मजाल है जो दुकान बंद कर ले समय से।
बोलिए।
तो सस्पेंड हो गया।